आज हम चर्चा करेंगे दिल्ली के अंदर ओने दो कुरोड की जंता है और सभी लोगों ने पट्रियों पे और पट्रियों के किनारे बैठे हुए खास तोर से एक कौम है सरदारों की उनको देखा हुआ जो ताला चाबी बनाने का काम करते हैं और गलियों में भी फेरी लगा लेकिन पिछले सतर सालों के इंदर लगबख सभी राजितिक पार्टियों दोहरा इनका वहिश्कार किया गया है और इनके पुनरवास के लिए किसी तरके की कोई योजना किसी भी सरकार ने नहीं मनाई क्योंकि संख्या में इनकी पास वोट कम है लेकिन इनके अधिकार के पारे में कोई बात नहीं करता कि इसी तरके का इनको कोई धरजा नि दिया था इन लोगों की माँगए कि कई तरके के बश्टाचार कई सरकारी जिंसी के लोग इनका खिसात करते हैं पुलिस सब्सक्राइब बड़तारित करती है जब कोई भी आजपास चोरी की घटना होती तो सबसे पहले शक की नजर से इंको देखा जाता है और इंको बे मतलब पिर्शान करके इंसे पूछताज करी आती है लंबी जिससे यह लोग बड़े ही परताडित होते हैं रानी वाक्षेत्र में संतनगर चोकवे ऐसे एक चावी वाले से मिले और शुब एंकले तो इनकी यही बात थी कि हमारे को और हमारे परिवार जन्रल से हम लोग अनपड़ होते हैं और हमको पढ़ने लिखने का मोका नहीं मलता आर्थे तंगी कारण हम इस काम में लग जाते हैं और हमारे ठाईये इस सरकार से मांगए कि सरकार के दूंदर पुले से और बहुत सारे ढपा रेस्ट और यह घाता है इसे मांग है कि इंको निशुल्क क्वाटर दिया जाए और कई तरगे की मांग इंकी है कि इंके बच्चों को फ्रीश इच्छा जहां भी यह कारेगरात करते हैं क्योंकि इंगे पर महां का वोटर कार्ड अधार कार्ड नहीं होता इसलिए जहां भी इंकी दुकान ये ठहिया लगाते हैं वहीं आसपास इंको जो है इनके बच्चों को पढ़ने का मुका मिलना चीए निशुल्क और कई द्रगे की सरकार से मांग है जिसका आज तक किसी सरकार ने इंकी और ध् सक्क्रांदें और दिल्ली में मौजूद μ 50 के आपल राज करने वा भाजब्पा से वह यह पर्यास बॉजरी देख यह ठोगे है और दिल्ली पुलिस के ऊपर को को के दोखेंट्रोल में लिजिवा परादना करोंगी इंके विकास वक्च्चां बțiक्स करने के लिए हैं कि इ प्रिशेश एक पैकेज की घोशना करी जाए इस तरी के साथ आज की शब्दा वाली को वरादे दों जाहिं जाहिं जाहिवारत